Hello friends, welcome back to my channel. आज आपके साथ में शेयर करने जा रही हूँ भिंडी आलू की चटपटी मसालेदार सब्ज़ी। आप इसे पराठा रोटी के साथ में खा सकते हैं, बहुत सिंपल, इजी और टेस्टी सब्ज़ी है। तो सबसे पहले यहाँ पर मैंने लिया है 250 ग्राम भिंडी, जिसे मैंने अच्छे से वॉश करके कपड़े से अच्छे से मैंने ड्राई कर दिया है। इसमें ना बिल्कुल भी पानी नहीं होना चाहिए। और यहाँ पर हम इसे इस तरीके से अच्छे से देखें इसमें कुछ भी ना हो और ये कट कर लेंगे। थोड़ा सा बड़ा बड़ा कट करेंगे। और आपको जितनी भिंडी अपने घर पर बनानी हो ना, आप उस हिसाब से ले सकते हैं। मैंने 250 ग्राम लिया, इतना मैं तीन से चार लोगों के लिए काफ़ी हो जाती है। और यहाँ पर ये हमने एक बड़ा आलू लिया है, जिसे हमने छिलका हटा के अच्छे से वॉश कर लिया है। और अब आपको इसे कट करना है इस तरीके से फोर पीसेस में। और जैसे आप पोहे के लिए काटते हो ना आलूओं को, इस तरीके से आपको इसे कट करना है। ज़्यादा पतला नहीं रखना है और ज़्यादा थिक भी नहीं रखना है। और इतना भिंडी में ना एक आलू काफ़ी है, क्योंकि अभी जितना भिंडी दिख रही है ना बनने के बाद में कम हो जाती है, तो इतना ये बैलेंसिंग में ठीक है। दो हरी मिर्च हमने ले ली है बारीक कट की हुई। साथ में यहाँ पर हम लेंगे मस्टर्ड Oil, सरसों का तेल। आप चाहें तो इसकी जगह रिफाइंड ले सकते हैं। और अभी आपको इसे इतना गर्म करना है कि इसमें से ना धुआँ निकलना चाहिए। इससे क्या होता है, इसका जो कच्चेपन की जो खुशबू रहती है ना वो हट जाती है। फिर फ्लेम को आप कम कर देना। ये आलू डाल दिए हैं, इसे आपको भून लेना है, यानी आपको इसे पकाना है और अच्छे से पका लेना है। आलू का कलर थोड़ा बहुत चेंज हो जाए बट इससे ज़्यादा ना हो, बट आलू अच्छे से पक जाए, ओवर भी ना हो। अब ये जो कढ़ाई में Oil बचा है ना, आपको क्या करना है, फ्लेम को लो रखना है। और अब इसी Oil में हम भिंडी को फ्राई करेंगे। ये डीप फ्राई तो नहीं हुआ, Oil कम है तो ये सेलो फ्राई ही हुआ। तो यहाँ पर भिंडी हमने डाल दी है। अब ये जल्दी हो जाए उसके लिए हम इसमें डाल देंगे स्वाद अनुसार नमक। भिंडी बनने के बाद में कम हो जाती है, इसलिए नमक आप उसी हिसाब से डालना, थोड़ा सा कम डालना और बस मिक्स कर देना। और आपको इसे बिल्कुल लो फ्लेम पर पकाना है। और ये बहुत कम समय में हो जाती है, मुश्किल इसको लो फ्लेम पर पाँच मिनट भी नहीं लगेंगे। बीच बीच में आप इसको चला देना, थोड़ा सा ये बेस में ना लगे और बिल्कुल लो फ्लेम पर रखना। तो यहाँ पर हम इसको चेक कर लेते हैं। देखिए क्वांटिटी कितनी कम हो गई है ना, और ये भिंडी अच्छे से पककर तैयार हो गई है। इसे आप चेक कर लेना। और यहाँ पर ना सरफेस में बिल्कुल भी Oil नहीं है, ऐसा नहीं है इसने Oil को एब्जॉर्ब कर लिया है, हमने पहले ही कम लिया था। ये देखिए अच्छे से हो गई है। अब क्या करना है, ये भिंडी को भी आपको कढ़ाई में से निकाल लेना है। और अब आपको कढ़ाई में डालना है थोड़ा सा सरसों का तेल, ज़्यादा नहीं, दो चम्मच ही आपको लेना है। और जैसे ही ये गर्म हो जाए फ्लेम को कम कर देना, फिर डाल देना Ajwayin, Hing इसमें जाएगी। साथ में हमने एक बड़ा टमाटर लिया जिसको हमने मिक्सी में पीस लिया था, तो उसका पेस्ट बना लिया। Haldi Powder डाल देना और बस आप इसको मिक्स कर देना। और आपको पकाना है तब तक जब तक कि इसका Oil इससे अलग नहीं हो जाता।
Oil ज़्यादा नहीं लिया था तो आपको ज़्यादा दिखेगा भी नहीं। ये इस तरीके से ड्राई हो गया है, इसमें डालेंगे लाल मिर्च पाउडर, साथ में Dhaniya Powder, Aamchur Powder थोड़ा सा, क्योंकि टमाटर भी है इसमें। साथ में एक चम्मच Sauf powder और बस आपको इसे मिक्स करना है। अब जैसे ही आप इसको मिक्स करेंगे ना, ये इस तरीके से ड्राई ड्राई हो जाएगा। बट अभी हमें इसे भूनना भी है। तो फ्लेम को लो ही रखना है और थोड़ा सा पानी हम इसमें डालेंगे वन फोर्थ कप जितना और बस आप इसको मिक्स करना। इसमें भी ना आप थोड़ा सा नमक डाल देना, वैसे हमने भिंडी में डाला था बट ये जो ग्रेवी है ना, वरना आपको फीकी फीकी लगेगी, इसलिए थोड़ा सा बस उसी के हिसाब से डाल देना। उसके बाद में यहाँ पर ये भिंडी आलू हम इसमें डाल देते हैं और फिर हम इसको मिक्स करेंगे, बट ध्यान रखना है फ्लेम लो रखने पर, क्योंकि ड्राई सब्ज़ी है ना तो वो अच्छे से भुन जाएगी और बेस में लगेगी भी नहीं। और जैसे ही सारे मसाले अच्छे से मिक्स हो जाएँगे ना, हम इसमें दो मसाले लास्ट में ऐड करेंगे जिससे खुशबू और अच्छी आती है। तो इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा Garam masala और इसी के साथ में थोड़ा सा ये jeera Powder. और बस जैसे आप इसको मिक्स कर देंगे ना, तीन चार मिनट के लिए आप इसको ढककर भून लेना अच्छे से और फिर आप इसको गर्मा गर्म सर्व करना। रोटी या पराठे के साथ में, भिंडी की सब्ज़ी लोग पूड़ी के साथ में भी खा सकते हैं, बहुत अच्छी लगती है। पसंद आए तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करना। Thank you.